Hello everyone, आज की इस वीडियो में हम लेटेस्ट एग्जामिनेशन पैटर्न डिस्कस करेंगे Public Administration In India का। पॉलिटिकल साइंस का बीए प्रोग्राम में डिसिप्लिन के अंदर ये सब्जेक्ट है। रेगुलर वाले बच्चों का एग्ज़ाम हो गया है और एसओएल का कंडक्ट होने वाला है नेक्स्ट वीक में। तो हम डिस्कस करेंगे किस तरीके का पेपर इसमें आया है और unit wise weightage most importantly क्या है। तो इस सब्जेक्ट का नाम है Public Administration In India. तो पब्लिक से रिलेटेड जो रूल्स रेगुलेशन होते हैं, पब्लिक सर्विसेज एजेंट होते हैं गवर्नमेंट के, उन्हीं के बारे में आपको पढ़ना है। unit 1 के अंदर स्ट्रक्चर पढ़ोगे आप सिविल सर्विसेज का, इसके अंदर कॉलोनियल लेगेसी के बारे में पढ़ोगे, सिविल सर्विसेज कैसे बनता है उसके बारे में आप पढ़ोगे, ट्रेनिंग कैसे होती है, पीएमओ कैबिनेट सेक्रेटरी के बारे में पढ़ोगे और एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म के लिए कौन-कौन से इनिशिएटिव लिए गए उसके बारे में आप पढ़ोगे। इसके बाद unit 2 है decentralisation and local self governance, इसमें आप इसके मीनिंग पढ़ोगे, इसके टाइप्स पढ़ोगे, रूरल और अर्बन, और पंचायत राज के बारे में पढ़ोगे और पब्लिक पॉलिसी कैसे इंप्लीमेंट होती है उसके बारे में पढ़ोगे। unit 3 है बजट। बजट क्या होता है, ठीक है, बजट साइकिल क्या है इंडिया की, बजट कौन-कौन से होते हैं, line budget, performing, performance planning budget, zero based budget, ये क्या होता है, बजट बनता कैसे है, फाइनेंस मिनिस्ट्री का क्या रोल है इसके अंदर। इसके बाद टेक्नोलॉजी और Public Administration In India के बारे में आप पढ़ोगे, जिसमें आप ई गवर्नेंस के बारे में पढ़ोगे, ई गवर्नेंस क्या होता है, इसकी क्या जर्नी है, ई गवर्नेंस के मोड क्या-क्या होते हैं वो पढ़ोगे, डिजिटल इंडिया मिशन के बारे में पढ़ोगे। इसके बाद unit 5 है जिसमें सोशल वेलफेयर पॉलिसीज़ जो होती हैं उसके बारे में आप पढ़ोगे, जैसे राइट टू एजुकेशन की पॉलिसी है या नेशनल हेल्थ मिशन की पॉलिसी है, राइट टू फूड सिक्योरिटी की पॉलिसी है या एम्प्लॉयमेंट के अंदर मनरेगा की जो पॉलिसी है। इसके बाद यहाँ पे आप पढ़ोगे लास्ट में issues and debates in Indian administration. Indian administration में कौन-कौन से चैलेंजेस, क्या कौन-कौन से इश्यूज हैं, ये डिबेट्स कौन-कौन से हैं वो आप पढ़ोगे, जिसमें ethics in administration, integrity versus corruption, accountability के बारे में पढ़ोगे आप, RTI, Lokpal, citizen charter, relationship between political executive and permanent executive, इसके बारे में पढ़ोगे, और जर्नलिस्ट एंड स्पेशलिस्ट के बारे में पढ़ोगे, gender sensitivity and gender participation के बारे में पढ़ोगे। तो ये थोड़ा सा ब्रीफ सिलेबस है, हमने डिस्कस किया। इसका एग्जामिनेशन पैटर्न, एग्जाम दोस्तों 90 नंबर का आएगा। पूरा पेपर या तो इंग्लिश में कर सकते हो या फिर हिंदी में कर सकते हो। इस पेपर के अंदर टोटल 10 क्वेश्चन हैं और किन्हीं 5 क्वेश्चंस का आपको और किन्हीं 5 क्वेश्चंस का आपको आंसर देना है, राइट। तो एक क्वेश्चन आपका 18 नंबर का हो जाता है। करते हैं discuss the elements of colonial legacy in post independence civil services in India. Bharat में स्वतंत्रोत्तर सिविल सेवाओं में औपनिवेशिक औपनिवेशिक विरासत के तत्वों की चर्चा कीजिए। जो इंडिपेंडेंस के बाद जो सिविल सर्विसेज थी उसके अंदर कॉलोनियल लेगेसी थी, उसके एलिमेंट्स क्या क्या थे उसके ऊपर डिस्कशन करना है। इसके बाद elaborate the major constitutional provision related to civil services in India. Bharat में सिविल सेवाओं से संबंधित प्रमुख संवैधानिक प्रावधानों का विस्तार से वर्णन कीजिए। जो सिविल सर्विसेज है इंडिया के अंदर, उसके अंदर कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है, उसके बारे में आपको डिस्कस करना है, जो मेजर कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, critically examine working of Panchayati Raj institution with special reference to democratic decentralisation in India. तांत्रिक विकेंद्र लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के विशेष संदर्भ में भारत में पंचायती राज संस्थाओं की कार्य प्रणाली का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। इसके बाद है write an essay on major initiatives taken for administrative reform in India. Bharat में प्रशासनिक सुधारों के लिए किए गए प्रमुख पहलुओं पर एक निबंध लिखिए। जो एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म है इनको इम्प्रूव करने में कौन कौन से मेजर इनिशिएटिव लिए गए। इसके बाद examine the role of finance ministry in budget making in India. Bharat में बजट निर्माण में वित्त वित्त मंत्रालय की भूमिका का परीक्षण कीजिए, यानी कि जो इंडिया में बजट बनता है और फाइनेंस मिनिस्ट्री का इसमें क्या रोल होता है वो बताना है। इसके बाद है distinguish between permanent anti political executive. Permanent anti political executive, स्थायी और राजनीतिक कार्य प्रणालिका के बीच अंतर स्पष्ट कीजिए। ये एंटी नहीं है, यहाँ पर एंड होना चाहिए। ये आई थिंक क्वेश्चन पेपर में मे बी प्रिंटिंग मिस्टेक हो सकती है, क्योंकि हम यहाँ देख रहे हैं स्थायी और राजनीतिक लिखा हुआ है, स्थायी और राजनीतिक कार्यपालिका, तो ये पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव कार्यपालिका हो गई और ये परमानेंट स्थायी हो गया, इसमें बीच में और लिखा हुआ है तो यहाँ पे एंटी नहीं एंड आना चाहिए, ठीक है। तो स्थायी और राजनीतिक कार्यपालिका के बीच अंतर स्पष्ट कीजिए। इसके बाद है हमारा briefly explain the concept of e governance and its benefits. E governance की अवधारणा और इसके लाभों का संक्षेप में विवरण दीजिए। इसके बाद है आपको डिजिटल इंडिया मिशन पर ऐसे लिखना है, डिजिटल इंडिया मिशन पर एक निबंध लिखिए। इसके बाद है आपका write short note on any two. अच्छा, इससे पहले एक क्वेश्चन और है, write an essay on importance of ethics in administration. प्रशासन में नैतिकता के महत्व का एक निबंध लिखिए, महत्व पर एक निबंध लिखिए, ठीक है। और लास्टली हमारा किन्हीं दो पर शॉर्ट नोट लिखना है। टोटल चार ऑप्शन है आपके पास। शिक्षा का अधिकार, राइट टू एजुकेशन, जो कि सोशल सोशल वेलफेयर पॉलिसी के अंदर आता है। कैबिनेट सेक्रेटरीट सेक्रेटेरिएट, ठीक है, कैबिनेट सचिवालय, जो कि यूनिट वन में से पूछा गया है। जीरो बेस बजट, इसमें शून्य आधारित बजट, जो कि बजट वाली यूनिट में से I think unit three में से पूछा गया है, और ये नेशनल हेल्थ मिशन, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन, जो कि आपका पॉलिसी वाली यूनिट में से पूछा गया है, सोशल वेलफेयर पॉलिसी वाले। तो ये तो क्वेश्चंस हमने डिस्कस कर लिए, टोटल दस क्वेश्चंस, जिसमें से आपको कोई पाँच करने हैं। अब ज़रा एक नज़र ये डाल लीजिए कि किस यूनिट में से कितने क्वेश्चंस आए हैं, तो सो that आपको Unit Wise Weightage पता चल जाएगी। तो हमने देखा यूनिट वन में से क्वेश्चन नंबर वन आ गया, क्वेश्चन नंबर टू आ गया और क्वेश्चन नंबर फोर आ गया। तो यहाँ पर अगर हम बोलें एटीन मार्क्स का एक क्वेश्चन है तो फिफ्टी फोर मार्क्स का यूनिट वन में से ही आ गया है। और आपने देखा होगा एक शॉर्ट नोट आपका लास्ट में भी आया था यूनिट वन में से। तो हम बोल सकते हैं फिफ्टी फोर में नाइन और ऐड कर दो, सिक्सटी थ्री नंबर का क्वेश्चन यूनिट वन में से आ गया है। तो बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट है यूनिट वन। यूनिट वन को हल्के में मत लीजिएगा, जितने भी चार टॉपिक्स हैं उसमें चार सब टॉपिक्स कम से कम तीन तो ज़रूर से करके जाइएगा, कम से कम, सो that sixty three number की यूनिट वन आ रही है। ठीक है, इसके बाद क्या है आपका unit two question number three आया है यूनिट टू में से, और इसके अलावा और कुछ नहीं आया। यूनिट टू में से एक क्वेश्चन आया है क्वेश्चन नंबर थ्री। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर आपका तो मैंने डिस्कस कर लिया। यूनिट थ्री में से क्वेश्चन नंबर फाइव आया है और एक शॉर्ट नोट आया है। ठीक है, यूनिट थ्री में से क्वेश्चन नंबर फाइव आया है और एक शॉर्ट नोट आया है। तो यूनिट थ्री आपकी अट्ठारह प्लस नौ सत्ताईस नंबर की हो गई। ठीक है जी, इसके बाद इसके बाद हमारा question number six unit six में से आया है। ठीक है, यूनिट सिक्स में से एक ही क्वेश्चन, दो क्वेश्चन आए हैं यूनिट सिक्स में से, क्वेश्चन नंबर सिक्स और क्वेश्चन नंबर नाइन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स और क्वेश्चन नंबर नाइन, दो क्वेश्चन यूनिट सिक्स में से आए हैं हमारे। इसके बाद यूनिट फोर में से अगेन दो क्वेश्चन आए हैं यूनिट फोर में से, क्वेश्चन नंबर सेवन और क्वेश्चन नंबर एट। इसके बाद लास्ट वाली जो यूनिट है हमारी, उसमें क्या है, जो सोशल वेलफेयर वाली पॉलिसी थी उसमें से क्वेश्चन आए हैं दो, तो उसको भी आप बोल सकते हो सोशल वेलफेयर पॉलिसी भी अठारह नंबर की आ गई। ठीक है, तो ये Unit Wise Weightage है। एक बार सिलेबस पे लिए चलता हूँ मैं आपको। तो ये सिलेबस है इसका। तो इस सिलेबस के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट units हम लोगों ने चेक करी हैं, एक सेकेंड देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट जो units हैं, सबसे पहले यूनिट वन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके बाद यूनिट फोर और यूनिट सिक्स इक्वली इंपॉर्टेंट है। यूनिट फोर और यूनिट सिक्स, यूनिट फोर आपकी ये technology and public administration in India. इसके अलावा यूनिट सिक्स में हमने देखा, इसमें भी काफ़ी कुछ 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 आए, क्वेश्चन आए हैं, जैसे आपका पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव और परमानेंट एग्जीक्यूटिव के ऊपर क्वेश्चन आया है। ठीक है, तो ये आप ज़रूर से करके जाइएगा। एथिक्स वाला क्वेश्चन आया है, ये आप ज़रूर से करके जाइएगा। इसके अलावा ये हो गया हमारा वन, फोर और सिक्स, ये तीन यूनिट तो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो इनके अगर दो दो क्वेश्चंस भी आएगा तो छः क्वेश्चंस आप इजीली कर पाओगे, और करने आपको पाँच रहते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आप देखोगे सोशल वेलफेयर पॉलिसी है, इनमें से शॉर्ट नोट तो किसी ना किसी के ऊपर आएगा ही आएगा, फुल फ्लेज भी आ सकता है, शॉर्ट नोट भी आ सकता है। तो चार में से सेफ साइड के लिए तीन करके चलिए, और कम से कम right to education, national health mission और ये मनरेगा, ये ज़रूर से करके जाइएगा, क्योंकि आज के टाइम पर यही सबसे ज़्यादा जो इशू है वो क्रिएट करते हैं। ठीक है, तो इन तीनों को ज़रूर करके जाइएगा, ए, बी और डी को। ये हो गई हमारी बात। इसके अलावा हम unit थ्री देखें, unit थ्री भी इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर एक शॉर्ट नोट आया था आपका जीरो बेस्ड बजटिंग में से, और आप क्वेश्चन ये आया था कि फाइनेंस मिनिस्ट्री का बजट बनाने में क्या रोल है, उसका क्वेश्चन आया था, ठीक है। बाकी unit टू में से फिलहाल एक ही क्वेश्चन आया था पीआरआई वाला, तो वो आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। तो again I repeat, unit one, four और सिक्स सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद unit फाइव कर लीजिएगा और उसके बाद आप unit टू देख सकते हो और unit थ्री देख सकते हो, ठीक है। तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी हो, तो वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thank you.